चत्तिस कड़ में आरक्षन विधेट बिल पर जारी तकरार के बीच बड़ा बदलाब देखने को मिला है चत्तिस कड़ में नई राज़ेपाल की नियुक्ति की गई और वर्तमान राज़ेपाल अनुसुया ओईकी को मनिपुर का राज़ेपाल बनाया गया अब इस बीच जहां शुब कामनाओं और बधाई का ताता लगा है तो नई राज़ेपाल के एक नई उम्मीद और आस भी जग चुकी है कि सरकार और राज़भवन के बीच जारी टकराव पर क्या विराम लगेगा आगे 36 गड़ की राज़ुनीती में आगे कि संकेत क्या है और आज इसी पर करेंगे चर्चा लेकिन पहले एक रिपोर्ट देखते हैं 36 गड़ में राज़भवन और सरकार के बीच सियासी टकराव के बीच बड़ा पतलाव हुआ है मौजूदा राज़पाल अनसुया उईके को मड़ीपुर का राज़पाल नियुक्त किया गया है अनसुया उईके की जगए 36 गड़ के नए राज़पाल विश्वा भूशन हरी चंदन होगी इस बीच जहां राज़पाल और सरकार के टकराव की चर्चा हो रही है तो वहीं नए राज़पाल से एक आस जगी है क्योंकि आरक्षण विध्यकपर अभी राज़पाल के हस्ताक्षर होने बागी है नए राज़पाल की नियुक्ती के पीच सियम भूपेश बगेल ने विश्वा भूशन हरी चंदन को शुब कामनाई दी है महामहीम राष्टपती जी ने श्री विश्वा भूशन हरी चंदन जी को चटिसगड का नया राज़पाल नियुक्त किया है उन्हें धेर सारी बधाई एवं शुब कामनाई मैं चटिसगड राज़पती की ओर से हमारे नए संव्यधानिक अभिभावक का स्वागत करता हूँ तो वहीं सियम ने अनसुया उईके को बधाई देते हुए अपनी पहन बताया है तो हमने कहा ना कि एक घंटे की भीतर में हाँ साक्सेर कर दूगी ये तो बयान आया था, मीडियम भी आया था है अब मुझे भी बोली थी लेकिन उसके बाद जो एकात्म परसर से परचिहाती गई और उसके बाद बहुत बद्र महिला है, सिदी साधी है, सरल महिला है मैं तो उस दिन भी बोला था, मेरी बड़ी बहन जैसी है लेकिन जिस प्रकार से भारती जन्ता पार्टी के लोग राजभौन को राजनिती का अकाड़ा केंदर मना देते वो बहत दुर भाग जना करेंगा वही बीजेपी की ओर से इस बदलाव को समवैधानिक बताया गया है यह प्रसासलिक निर्णा है, मानने रास्ट पती जी का यह विसेशा धिकार है और किसकी सेवाएं कहां लेना है, इसका निर्णे उन्होंने किया है हमारे राजेपाल अनसया उक्यजी ने राजभावन को पहली बार आम जनता के लिए उन्होंने खोला, आम जनता की सेवा की उनकी समस्याएं सुनी अब नएर जो राजेपाल आ रहे हैं, उनका भी दिर्ग राजनिती का नुभाव है निस्तित्रूप से उनकी अनुभाव का लाब शत्तिरगड को मिलेगा दरसल 36 गण में आरक्षण के मुद्धे को लेकर सरकार और राजेपाल अनसुया उइके के पीट कई बार बयानबाजी हो चुकी है सरकार ने विधान सभा का विसेश शत्र बुला कर आरक्षण विध्यक बिल पास कराया था और इस बिल पर साइन करने के लिए राजेपाल अनसुया उइके के पास भेजा था लेकिन अब तक राजेपाल अनसुया उइके ने बिल पर साइन नहीं किया है जिसको लेकर लंबे समय तक सरकार और राजेपाल में तकरार देखी गई लेकिन अब नए राजयपाल से नई उबमी जगी है दरसल सरकार और राजयपाल के बीच आरक्षल बिल पर विवाद था जिसको लेकर प्रदेश की सियासत लगातार गर्माई थी कॉंग्रेस का राजभवन से लेकर सडकों तक हंगामा देखने को मिला था वहीं बीचेपी की ओर से भी लगातार बलटवार किया गया था दो दिसंबर को आरक्षल विध्यक विधान सभा में सर्व सम्मती से पारित हुआ राजयपाल के पास हस्ताक्षर के लिए भेजा गया कई दिन बीच जाने के बाद भी राजयपाल ने बिल पर हस्ताक्षर नहीं किये बिल को लेकर राजयपाल ने सरकार से दस सवाल पूछे थे सरकार का दावा है कि दस सवाल के जवाब दे दिये गए पाउजोद इसके राज्यपाल ने बिल पर हस्ताक्षर नहीं किये कॉंग्रेस ने बीजेपी पर दोहरा मापदंड अपनाने का आरोप लगाया बीजेपी के दबाओं में राज्यपाल पर काम करने का भी आरोप लगा ऐसे में शुब कामनाओं और बधाई के बीच नए राज्यपाल से नई उम्मीद जगी है अब देखना होगा कि बिस्वा भूशन हरी चंदन के राज्यपाल बनने के बाद क्या सरकार और राजभवन में आरक्षर को लेकर जो तनातनी है वो दूर हो पाएगी या फिर से विवाद और बढ़ेगा टी न्यूज इस्टे तो सवाल यही है कि क्या राज्यपाल बदलने के बाद जो सियासी संकट इस वक्त बना हुआ है और जो टकराव की स्थिती बन चुकी है क्या उसका आंत होने जा रहा है बहुत सारे ऐसे सवाल हैं और इनी सवालों का जवाब तलाशनी के कोईशिश करते हैं लेकिन सबसे वहले आज की खास मेमानों से आपको मिलवा जेते हैं हमारे साथ वरेश्र पत्रकार बाबुलाल शर्मा जी कारेकर में जोड़ चुके हैं जो स्टैंड था उसको लेकर के कई तरीके के राज़ेपाल की उपर भी सवाल उठाए गए ये कहा जाता रहा कि बैक एंड पर आकर के बीजेपी सपोर्ट कर रही है ये कुछ इस तरीके के आरूप थे लेकिन अब राज़ेपाल बदल दिये गए हैं और बदलते हुए इस तस्वीर को आप किस तरीके से देख रहे हैं आपको लगता है जो टकराव की स्थिती थी सरकार और राज़भवन के बीच में जो कहली जगे जो तनातानी बनी हुई थी शायद वो खत्म हो जाएगी राज़ेपाल जो नहीं राज़ेपाल आए हैं क्या वो हस्ताक्षर कर देंगे आरक्षन का मस्तला साफ हो जाएगा आपको क्या लगता है इसके साथ किसी सियासत को साथ जोड़ना ये बहुत जल्दबाजी होगी क्योंकि रेखिए जैसे रमेश बैसी है वो इसी मुद्दे पर लेके थे इस मुद्दे पर जारखन ने भी ये मामला चल रहा था उन्हें महराज जैसे बड़े राज़े का राज़ेपाल बनाया गया अभी हरी चंदन जी आए हम उनका स्वागत करते हैं आपके चैनल के माध्यम से ये एक घटना करम है जिसे जिस प्रकार से एक अलेक्टरेट बदले जाते है मैं बदलाव को लेकर के कोई सवाल नहीं उठा रहा हूँ मैं ये कह रहा हूँ कि बदलाव के बाद जो प्रदेश के अंदर जो संकट है आरक्षन को लेकर के जो बार-बार आरूप लगते रहे हैं क्या वो उसका हल होता हूँ आपको नजार आ रहा है हल तो निकले गई सरकार जो महजूदा कॉंग्रेस की सरकार उसमें चोहतर प्रदीशक भी क्लियर किया है जबकि हम जाता है कि कोर्ट में यह टिक नहीं सकता लेकिन भारती जनता पार्टी की मनशा है कि यह आरक्षन पारीत हो जाए लेकिन इसमें जो लैक्यूना है जो विधी विशेशक्य है उसकी सला राय मशूरा की जा रही है क्योंकि दिक्कत यह है जिस दिन यह विधीशक पास हो गया उसे निश्चित रूप से कॉंग्रेस के लोग अन्य माध्यम में जाकर उसे कोर्ट में उसे चैलेंज करेंगे और न्याला उसे यथास्तिती रख देगा इससे बहुत बड़ा भवाल होगा और जो अभियरती है जो आरकषित वर्ग है और भारती जन्ता पार्टी में जाती है कि अरक्षर्ण के लाप मिलें अभियरती है उको नौफिव में और शिक्षा में तो इसलिए यह रुका हुआ है मुझे लगता है कि यह मामला साफ होगा बहुत जल्द ही साफ होगा और राजी पाल चुंकि विदीक सलाकार है उनकी टीम है वो इस मामले को नए सीरे से रिखांकित करकर कुछ नए बीन्दों को जोड़कर इसे पास करवानी की कुछ पिश्कुल आपकी चिंता वाजब है मैं आपकी बात को समझ भी रहा लेकिन उसके बावजूद उसके बात जो है कहीं कोट के अंदर उसके उपर प्रशिन चिन ना लगा दिये जाएं इस पात को लेकर के आपकी चिंता है मैं इसी को लेकर के वापस से आप से सवाल करूँगा लेकिन उससे पहले ज़रा बावुलाद चर्मा जी को जोड़ ले रहना कि बैक एंड पर सपोर्ट जो है बीजेपी कर रही है या बीजेपी के दबाव में आकर के राज़ेपाल काम कर रही है क्या अब इस तरीके के आरोपों के बीच जो टक्राव की स्तिति ती या तकरार जो बना हुआ था वो खत्म होने की संभापना है या सियासत अब भी होगी पहली बात तो समयधानिक पत्पर बैठे वे वेक्ति के ऊपर इस तरह के आरोप लगने नहीं चाहिए लेकिन कुछ परिस्टितियां ऐसी बनी जिसकी वजह से इसमें राजनिती गाई और राजनिती के आरोप लगाने के लाएक उसमें रास्ता बना होता यह है कि जो आपके पास अधिकार है साविदानिक पर बैठे वेक्ति के पास में जो अधिकार है उनको उनका उपयोग कर लेना चाहिए तीन इनकार कर दें नसकत करने से इया उस पर आपत्ति लगा कर लोटा दें या राष्टपती के लिए सुरक्षित करके कह दें कि हम राष्टपती को बेजेंगे तीन अधिकार उनके पास है बड़े मूद उनकी गलती क्या हुई जिसके कारण राजनती हुई गलती ये हुई कि वो किसी निरने तक नहीं पहुच पाई अपने अधिकारों की निरने को प्रपरटी है उसके लिए पूच पैचान या पत्र जो है वो सरकार को लिखते रहे तो इस वज़े से ये भी बात बना और बिवात बनने के बाद जिस तरह से रोका गया था हाला कि ये बात सही है कि संभिधान में कहीं भी इस बात का उल्लेक इस फश्ट नहीं है कि राज इनने तक पहुंच जाती है अब विश्वा भुषन हरिचंदन या है देखिए राज नितिक की जब राजपाल बनता है तो उसके अपने दिश्टिकोंड बन जाते हैं और ये तो जनसंग के समय से जो है सदर्श है भारतियनता पार्टी के जनता दल में भी रहे तो विधा सब्सक्राइब है तो इस पर भी जो है कहीं ऐसी स्थितियां फिर से न बने हम तो ऐसा ही चाहेंगे लेकिन मुझे लगता है कि जो विदेख के लिए हम पहले भी बोल चुके थे कि अभी आटकेगा वह अभी भी आटका ही रहेगा यानिकी आरक्षन को लेकर के आमने सामने के स्थिति सरकार और राजभवन के बीच में आगे भी बनने की संबाबनाएं ऐसी हो सकती हैं लेकिन जल्दी से एक रियाक्शन और ले लेता हूँ अब नारायन जी लगातार हमार साथ आप कारेक्रा में जुड़ चुके हैं बहुत स्वागत है अब नारायन जी हमार साथ भी कर दें तो उसके बावजूद जब कोट में कोई जाता है या कोई इसमें इस पर सवाल खड़ा कर दे प्रश्चन लगा दे तो क्या ऐसा नहीं कि वापस से जो आज के समय में आराक्शन को लेकर के इस्तिति है आगे भी हो जाए और आपको ये भी लग रहा है कि नए र कर कि विधान सवात कोई चीज पारित होने के बाद बहुमत पे पास हुआ सबील नगजे विधार को ने अपनी सहमती जदाई अब राजय पाल गी को तीन काम करने ते या तो सटाक्षर करना था या वापस करना था या राश्चति के पास रेजना था इनों काम उन्होंने प्रतम निस्याउं को लगा कि पजवाले को जमाद देना चाहिए है लेकिन फिर हुआ कि राज़िपाल को राज़िपाल को राज़िपाल को नोटिस नहीं हो तकी राज़िपाल के विलोग हाई कोट गए और थिवो इसके हो गया तो राज़िपाल के उपर तो संका समधान है नहीं है जो बाती जा पाइटी जो केंद्र की सरकार राज़िपाल को नियंतित करने का प्रयाद कर रही है आपको लगता है कि कंग्रेस पार्टी ये सरकार की तरफ से कहीं चूक हो गई कि समयधानिक पत पर बैटे हुए या राज़बवन से सवाल करके और कोट में जाना ये उस समयधानिक पत को लेकर के प्रश्ण चिने लगाने जैसा था जो कि कोट ने भी जिसको खारिज कर द आपको उमीद है कि कुछ नए तरीके से जो बदलाव आए हैं उससे कुछ चीजें भी बत लेंगी हस्ताक्षर भी होने की संभावनाएं बन सकेंगी कोई जो बहुतरी कोई दूराव नहीं है लेकिन मैं बार बार करह वह हुँगी तरह जवाब दीजें राजीब जी ये कह दिया जा रहा है कि बीजेपी राद्बवन को कंट्रोल ना करें और जिस बात को लेकर करके आप चुनताव लाइर कर रहे थे आपने कहा कि कहीं ऐसा नहीं हो कि बात में कोई कोट में जाकर के चैलेंज कर दे चैप्तर फीजदी आरक्षंट को आपको नहीं लगता कि इसी को लेकर के जब सदन के बीतर भी तो ये प्रसंटेज थी ना उसमें आपने तब क्यों नहीं सवाल उठाए तो विशेश परिस्तिती तो राज्य सरकार को चाहिए था कि आनन फानन में दो दिन के सत्र में इसे लाकर पेश कर दिया है जिससे बहुत सवाल पूछे गया थे उसके भी जो डेटा जिस डेटा की बात कह जारी थी वो डेटा भी पूर नहीं है जो सांखी की जातिकत करना की बात की जारी थी वो जातिकत करना भी पूर नहीं है तो उसी को लेकर इन्होंने सब्सक्राइब कर सकते थे यह राजपाल राजभवन को करना पढ़ाए जो काम सदन के अंदर विपक्ष को करना चाहिए था वो राजभवन की द्वारा दरसल उस पूरे मसले को लेकर जिस जिन का सात्र था हमारे पास यह था कि जो विदायक आया है विदान साफा में आनन पानन में इसे पास करके भेज दिये जाए क्योंकि जो बच्चे नौकरी के लिए बैठे में जो अभिहारती जो शिक्षा ग्रेंड करें जो अनुसुची जाती जंग जाती वरग के समसे कम 15 दिन की डिबेट हो 15 दिन का सत्र हो ताकि जो लेक्यूनाज है जो कमी वेसी हो गई है उसे जोड़ा जाए लेकिन चुनावी लाप चुंकि उस इन भानु परतातपूर का चुनाओं का पोलिंग था तरकार ने जान बूच कर ऐसे टार्गेट रखा कि हमें आधिव सदम के बीतर समर्तन करना पड़ा लेकिन सदख पर आकरके आज विरोध कर रहे हैं आप अब नए राजय पाल की नुक्ति होने जा रही है क्या भारतिय जंता पार्टी की नेता कि वार बार सवाल उठाइं जाते हैं कि लड़ाई को आप बोग पूरा पूरा फायदा मिले हारक्षित वर्गों को दोनों में अंतर है पूरा मसला इतने लंबे टाइम तक चला भी है लेकिन आगे की परिस्यति आपको क्या नजर आ रहे है आप बहुत बढ़िया एक प्रशन किये राजी जी से कि आप भी अगर चाहते हैं कि आरक्षन मिले और युवाओं को नोकरी मिले उनमें किसी बादा आरचन ना आए तो राजबहन आप भी चाहिए वहाँ भी बोलिये कहिए कि करिये आप करके वो बिल्कुल सही प्रशन किया वहाँ पर जवाब जो है वो नहीं मिला लेकिं कांग्रेस को कांग्रेस गई राजबहन में प्रेयर किया प्रार्शना की उन्होंने कहा कि आप कर दीजिये दो बार गई लेकिन भारती जन्ता पार्टी सिर्व बयान पर अठकी रही यही मुद्दा बना कि जिसके वजह से आरोप प्रत्यारोप का मुद्दा बन ग किये और कहा कि इसके बगएर जो है यह अटक जाएगा कोड़ चला जाएगा कांग्रेस का पक्ष यह था कि हमको यह करके भेजना है और वह देखे होता क्या है अगर मानली जी राजपाल हस्ताक्षर कर देती इसी विदेग पर तो होता क्या कि वह भले ही कोड़ में चले जात तो कि जब 20 से 32 परसेंट डक्टर रमन सिंह ने किया था तब भी वह इस्तिति थी वह कोड़ में चले गए थी और उसका प्रेटिकली बहुदा वक्त की सरकार को मिल जाएगा और यह नहीं चाते हैं तो यही बात जो है पॉलिटिकल हो गई यहां पर आगर पॉलिटिकल होन हैं वो करिपक्ग और लाजनिति की समस्ज़ लें उनको किसी सलाह की जरूत दिपड़ी एक निरने तर पोचे बुगह लगता है वो तीन अधिकार इंकर किसी एक निरने पर पुह जाए है तो लोटा देंगे कि या राष्ठ पतिक लिए नहीं करूब मुझे लगता है यह निर्णे कर लेगे सर्प जंता पूचे कि कि जिम्यदारी तो आपकी है सरकार तो आपकी है आप आरक्षन नहीं दिला पाए क्या कहेंगे फिर में जुक्ते लोस्त वेंदू जी को उसे रोख के बाद हमाली जवाब लिए तो जवाबदारी को हमने रिचे अधर्णेदे शिपपी जिम्यदार पपूच परचे लड़ें यानि कि आपका ही मानना है कि जो इस्तितियां बनी है वो बीजेपी के वज़ा से बनी है लेकिन राजीव जी अब तो जब आप दे दीजिये अब तो बताईए आगे क्या करना चाहरे हैं आप नई राज़पाल आने वाले हैं उनसे मुलाकात करेंगे या सिर्फ इंतजार करेंगे कि सारे काम कॉंग्रेस ही करें सिर्फ आरोप लगाने का काम होगा आपका यह देखिए आरक्षण पर जितने बार गतिरोध हुआ है वो गतिरोध कॉंग्रेस पाटी है जो इन लोगों ने आरक्षण के उपर पणिया की जो पोड़ गए वो भी कॉंग्रेस के लोग थे और जो आज भी जो मौझिदवास्तिती है कॉंग्रेस ने आनन फानन में इससे विदान सभा से पारित करवाया इसे बाबोलाज जी बहुत दिर्क खालीन अनुभाय उनको राजनेकी का विदान सभा उन्होंने इस पर्च कहा कि बीजेपी ने पॉइंट आउट किया था कि जो साइंगी की डेटा की बात थी जाती कर जंगरना की बात थी जो 2011 के लिया ग खड़े कर दिये जाते हैं आप बार-बार कह रहें ना आधार बना करके जब 56 पर सवाल कड़े कर दिये तो आगे 72 का क्या होगा तो 56 पीज़ी 50 पीज़ी से जाधा नहीं होना चाहिए था ना आपने किस आधार पर किया आपके पास कोई रिपोर्ट थी किया मैं पूछ रहा हूं कि जब आपकी सरकार ने आरक्षन का लाब दिया तो तब आपके पास कोई डाटा था कोई आधार था 50 पीज़ी आपकी सीमा थी ना लेकिन आपने फिर भी 56 पीज़ी किया किस आधार पर किया फिर हमने दिया हमारे पास डेटा था उसका पुराना जी लेकिन चिवेंदु जी हमने दिया तो पांच साल चलता रहा कोट में मामला चलता रहा अगर आज भी सरकार अगर राजपाल मौदे अगर आज भी हस्ताक्षर कर देते हैं तो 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 तक तो लाब मिले गई तीन-चार साल नहीं चलता है आज कल तूरन निरने यहा जात सव पृतिशत कि इसे पांच दिन-दस दिन बाद कोट में चैलेंज कर दिया जाएगा और यह तस दिक कि लाएगी दिल पर हात रखेंगे बताईए कि अरक्षर इसी सरकार भी बिजा तो अच्छा है या ऐसी लटकर रहेगा तो ज्यादा बैतर होगा माफिके साथ रुख रहो है बहुत शुक्रिया सबी खास मैमानों का कारेक्टर में शाविल होने के लिए लेकिन नई-राजजपाल के आने के बाद क्या जो सियासी संकत है जो टकरात की स्थितिय है क्या वो खत्म होने जा रहे